नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas G K G S में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आपका S S C C P O का एग्जाम समाप्त हो गया था और आपका इसका आंसर की भी आ गया था। अब आप लोग इंतजार कर रहे हैं कि आपका इसका टायर वन का रिजल्ट कब आएगा और साथ में इसका फिजिकल कब होगा और आपका इसका मेंस का एग्जाम कब तक होने की संभावना है। ठीक है, तो आप लोग में से बहुत सारे लोगों का मैसेज आया था, कमेंट आ रहा था कि इसके बारे में भी कुछ अपडेट दिया जाए। तो आज का जो वीडियो है आपका इसी के ऊपर है। तो जो लोग भी S S C C P O दो हज़ार चौबीस का प्री का एग्जाम दिए हैं, वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक कर लीजिएगा S S C C P O दो हज़ार चौबीस से जुड़े हर पर अपडेट के लिए। ठीक है, तो जैसा कि फ्रेंड्स आपका जो टायर वन का जो एग्जाम हुआ था आपका दो सौ नंबर का दो सौ मार्क्स का हुआ था। ठीक है, इसके अलावा जो आपका ये टायर वन का जो टायर वन जो एग्जाम होता है वो आपको पहले बता दें कि आपका क्वालिफाइंग नेचर का नहीं होता है, जैसा कि आपका S S C C G L और S S C C H S L में होता है, जिसका टायर वन का एग्जाम आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। लेकिन आपका जो S S C C P O का एग्जाम होता है टायर वन का, उसमें आपका क्वालिफाइंग नहीं बल्कि मार्क जुटता है। इसके अलावा फिजिकल जो होता है वो दोस्तों आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसके बाद आपको टायर टू का एग्जाम होगा जो कि आपका दो सौ मार्क्स का होगा। इसके बाद आपका डी वी होगा, मेडिकल होगा, फिर आपको फाइनल रिजल्ट आएगा चार सौ मार्क्स में से आप कितना नंबर आपका कटअप जाता है। ठीक है, तो हम लोग बात करेंगे आज की इस वीडियो में कि आपका टायर वन का रिजल्ट, फिजिकल का डेट और मेंस का एग्जाम का डेट कब कब होने की संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं बिल्कुल शुरू से।
वीडियो में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं टेक्स्ट बुक पर चल रहे FUTURE OFFICER SALE के बारे में। इस सेल के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेक्स्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो आपको मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में ये मिलने वाला है। साथ में कूपन कोड अगर आप ए पी जी यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको यहाँ पर फुल रिफंड भी मिल जाएगा। ठीक है, टेक्स्ट बुक की बात करते हैं तो टेक्स्ट बुक पर साढ़े आठ सौ प्लस एग्जामों का अस्सी हज़ार प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ सत्रह हज़ार प्लस पी वाई पीज। ठीक है, आपको मात्र मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में इसका एक्सेस मिलता है। ठीक है, यहाँ पर आपको सभी एग्जामों का, चाहे आप एस एस सी की तैयारी कर रहे हो, बैंक का तैयारी कर रहे हो, रेलवे का तैयारी कर रहे हो या आप स्टेट लेवल का कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जामों का मॉक टेस्ट, जैसा कि आपका एग्जाम में प्रश्न आते हैं उस लेवल के मॉक टेस्ट मिलेंगे और विभिन्न एग्जामों के पी वाई पी यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पर जो आप लोग मॉक टेस्ट वगैरह देते हैं उससे क्वेश्चन भी डायरेक्ट हूबहू आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। जैसा कि हम एक एग्जाम्पल आपका S S C C G L का लेते हैं। ठीक है, ये दोस्तों आपका कुछ S S C C G L का कुछ है जो कि आपको मॉक यहाँ पर आप लोग जो दिए होंगे, जो जानते होंगे, दो तेईस में ये क्वेश्चन आपको सेम टू सेम लड़ा था। Raja Ram Mohan Roy founder reform association known as the Brahmo Samaj was known as later known. ठीक है, तो सेम टू सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिला था। इसका कुछ एग्जांपल और भी है जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, ये तो मात्र आपका S S C C G L का है, लेकिन अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसका भी सेम टू सेम जो आप मॉक में देते हैं वो आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। ठीक है, तो आप टेक्स्ट बुक के ईयरली पास प्रो से जुड़ सकते हैं मात्र मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में एक साल के लिए। कूपन कोड ए पी जी के साथ डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, कमेंट सेक्शन में भी पिन क्या रहेगा, तो आप लोग जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। एग्जाम से पहले मॉक टेस्ट और पी वाई पीज बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा।
सो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर जो भी आपको डेट बताने वाले हैं उसका जो आधार होगा वो आपका पिछले साल का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, और पिछले साल का एग्ज़ाम हुआ था, इसके बाद आपका उसका कब फिजिकल हुआ और कब आपका मेंस हुआ, ठीक है, उसी के आधार पर हम आपको दो चौबीस में आपका जो फिजिकल और रिजल्ट कब आएगा उसको बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दो हज़ार तेईस का, ठीक है, जो कि पिछला साल ही था। तो दो हज़ार तेईस में बात करेंगे जो आपका जो एग्ज़ाम आपका जो कंडक्ट हुआ था दो हज़ार तेईस का, ठीक है, S S C C P O का, वो दोस्तों आपका एग्जाम पाँच अक्टूबर को यहाँ पर आपका समाप्त हुआ था, ठीक है। पाँच अक्टूबर को यहाँ पर समाप्त हुआ था। तीन से पाँच आपका एग्जाम था, तीन दिन आप लोग भी जानते होंगे, हमेशा आपका तीन दिन ही होता है। तो यहाँ पर आपको पाँच अक्टूबर को एग्जाम आपका समाप्त हो गया था, ठीक है, पाँच अक्टूबर को समाप्त हुआ था। और आपका जो रिजल्ट है, ठीक है, आंसर की के बारे में बात नहीं करते, रिजल्ट के बारे में डायरेक्ट बात करते हैं। आपका जो रिजल्ट है वो दोस्तों आपको कब आया था, पच्चीस पच्चीस अक्टूबर को आ गया था, ठीक है। बात करेंगे आपका एग्ज़ाम खत्म हुआ और रिजल्ट आया, उसके बीच में कितने दिनों का गैप था, तो यहाँ पर आपको उन्नीस दिन का गैप यहाँ पर आपको देखने को मिला, ठीक है। कितने दिनों का गैप था, तो आपका उन्नीस दिन का था, ठीक है। लेकिन ये आपका दो हज़ार तेईस का था, पिछले साल का, ठीक है। वहीं पर अगर बात करते हैं दो हज़ार बाईस का, तो दो हज़ार बाईस में जो आपका एग्ज़ाम जो समाप्त हुआ था नौ दस ग्यारह नवंबर तक था, ठीक है। तो ग्यारह नवंबर को आपका एग्ज़ाम समाप्त हुआ था और आपका जो रिजल्ट है आपका टायर वन का वो आपका आया था सत्ताईस दिसंबर को, ठीक है, यानी कि सत्ताईस दिसंबर को रिजल्ट आपका आया। गैप की बात करते हैं दोनों का, तो पैंतालीस दिनों का गैप था, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उन्नीस दिन का था और यहाँ पर आपको पैंतालीस दिन का था, ठीक है। तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद आपका जो फिजिकल रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद जैसा कि आप लोग को मालूम होना चाहिए कि आपका फिजिकल होता है, फिर आपका टायर टू का एग्जाम होता है, ठीक है, ठीक है। तो दो हज़ार तेईस में पिछले साल की बात करते हैं तो आपका जो फिजिकल का जो डेट आया, यानी कि फिजिकल जो हुआ वो दोस्तों आपका हुआ चौदह नवंबर को, ठीक है, यानी कि चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस को आपका इसका फिजिकल होता है, ठीक है। टायर वन के रिजल्ट के कितने दिनों के बाद, तो बीस दिनों के बाद, ठीक है। टायर वन के रिजल्ट के बीस दिनों के बाद आपका फिजिकल होता है, यानी कि आपका एग्जाम डेट जब आपका समाप्त हुआ उस दिन से बात करेंगे तो आपका तकरीबन चालीस दिन के बाद आपका फिजिकल होता है, ठीक है। ये आपका पिछले साल का था। वहीं पर दो हज़ार बाईस की बात करते हैं तो आपका रिजल्ट आया था सत्ताईस बारह को, यानी कि सत्ताईस दिसंबर को, और आपका जो फिजिकल जो हुआ था वो आपका हुआ था चौबीस मार्च को, यानी कि कितने दिनों के बाद, तो तकरीबन तीन महीना के बाद आपका फिजिकल हुआ था, ठीक है। इसके बाद दो हज़ार तेईस की बात करते हैं तो फिजिकल हुआ था आपका चौदह को, चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस को। फिजिकल के बाद जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए कि आपका पेपर टू का एग्जाम होता है, तो पेपर टू का जो एग्जाम आपका हुआ था दो हज़ार तेईस में वो आपका हुआ था आठ जनवरी को, ठीक है। यानी कि फिजिकल के कितने दिनों के बाद हुआ था, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं चौदह को आपका फिजिकल हुआ, बीस तारीख को आपका रिजल्ट आया और रिजल्ट के बाद, रिजल्ट के तुरंत बाद आपका आठ जनवरी को आपका मेंस का एग्जाम हो गया, ठीक है। यानी कि चौदह से चौदह आपका एक महीना उधर हुआ, सो पैंतालीस छियालीस दिनों के बाद आपका मेंस का एग्जाम है जो कि आपका हो गया था, ठीक है। सो फ्रेंड्स अब हम सीधे आते हैं दो हज़ार चौबीस के ऊपर, ठीक है। तो दो हज़ार चौबीस की बात करते हैं तो जो आपका लास्ट एग्जाम था वो आपका उनतीस जून को था, यानी कि सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस जून को आपका एग्जाम हुआ था। बाकी आप लोग का आंसर की आ गया है। लेकिन बात करते हैं आपका इसका रिजल्ट का, इसका रिजल्ट कब आएगा। तो इसका रिजल्ट की बात करते हैं तो पिछले साल का आधार को लेकर हम चलें तो तकरीबन एक महीना का हम लोग ले के चलते हैं, एक महीना से लेकर पैंतालीस दिन तक, ठीक है, जैसा कि दो हज़ार तेईस दो हज़ार बाईस में देखने को मिला है। तो आपका जो रिजल्ट आने की जो संभावनाएं हैं आपका दो हज़ार चौबीस में, वो दोस्तों है आपका तीस जुलाई से लेकर दस अगस्त के बीच आपका रिजल्ट है जो कि आ जाएगा, ठीक है, कंफर्म आएगा तीस जुलाई से लेकर दस अगस्त के बीच, दस दिन का आपका यहाँ पर हम गैप ले रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग मान के चलिए कि दो हज़ार चौबीस का जो रिजल्ट है तीस जुलाई से लेकर दस अगस्त के बीच आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी बात करते हैं कि फिजिकल कब होगा। तो फिजिकल की बात करते हैं तो फिजिकल जब आपका रिजल्ट आएगा उसके बीस से तीस, यानी कि बीस दिन मिनिमम और एक महीना, दो हज़ार बाईस में थोड़ा सा कुछ और मामला होगा जो आपका तीन महीना का लेट हुआ था, लेकिन हम लोग आधार दो हज़ार तेईस को लेकर चलेंगे क्योंकि अभी पास में वही है, ठीक है। तो बीस से तीस दिनों का हम लोग समय लेंगे। तो आपका अगर रिजल्ट तीस जुलाई को आता है तो आपका फिजिकल है जो कि पूरा जुलाई यानी कि अगस्त खत्म होगा, सितंबर में आपका किसी भी दिन फिजिकल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका रिजल्ट तीस जुलाई के बाद भी आता है तो हम लोग फिजिकल का एक डेट लेके चलें तो एक से दस सितंबर के बीच है जो कि आपका फिजिकल हो जाएगा, ठीक है। फिजिकल के बाद होता है आपका मेंस होता है, ठीक है। तो मेंस की जब हम लोग बात करते हैं तो आपका फिजिकल जब भी होगा, ठीक है, फिजिकल आपका जब भी हो तो फिजिकल का फिर आपका रिजल्ट आएगा। फिजिकल की रिजल्ट की जब हम लोग बात करते हैं तो रिजल्ट आने में ज़्यादा समय आपको नहीं लगता है, बीस से पच्चीस दिनों में आपका रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। तो जब भी फिजिकल हो आपका, मान लो पंद्रह सितंबर को अगर अगर आपका फिजिकल होता है तो तीस तीस अक्टूबर, ठीक है, तीस सितंबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद अक्टूबर माह में आपका मेंस जो कि आपका कंफर्म होगा, ठीक है। तो आप लोग उसी तरह से तैयारी को करते चलिएगा। जिनका भी नंबर अगर आपके एक्सपेक्टेड कटअप से दो तीन नंबर भी पीछे है तो आप लोग फिजिकल का तैयारी और मेंस का तैयारी साथ साथ कर सकते हैं, क्योंकि आपको ज़्यादा समय नहीं दिया जाएगा, ठीक है। जैसा कि दो हज़ार तेईस की बात करते हैं, दो हज़ार चौबीस में आपको रिजल्ट और फिजिकल का डेट में पैंतालीस दिनों का गैप था। इसके बाद फिजिकल का डेट और फिजिकल सॉरी एग्जाम का माने टाइप वन का एग्जाम और रिजल्ट देने में पैंतालीस दिनों का गैप था। रिजल्ट और फिजिकल का डेट में आपका तीन महीना का गैप था, ठीक है। इसके बाद फिजिकल और ये मेंस का एग्जाम में आपका एक महीना का गैप था, ठीक है। तो उतना गैप आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। गैप मिलेगा लेकिन दो हज़ार तेईस का ही आधार लेकर चलते हैं, दो हज़ार तेईस में जितना मिला उससे थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन दो हज़ार बाईस के जैसा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग मान के चलिए कि आपका जो फिजिकल है वो आपका सितंबर माह में कंडक्ट होगा, मेंस आपका अक्टूबर माह में कंडक्ट होगा। आपका जो रिजल्ट है आपका जुलाई तीस जुलाई से लेकर दस अगस्त के बीच कभी भी आपका आ जाएगा, ठीक है। बाकी आपका कट ऑफ कितना जाएगा तो यूट्यूब पर हज़ारों वीडियो बन पड़ा है, तो आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं। अगर उसको नहीं देखना है तो प्रीवियस ईयर का कट ऑफ से आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका कट ऑफ कितना जाने की संभावनाएं हैं। अगर प्रीवियस ईयर के कट ऑफ से दो तीन नंबर कम भी है तो आप लोग तैयारी में लग सकते हैं, तैयारी भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड का, यानी कि उसमें फिजिकल में क्या क्या होता है, ठीक है। तो मेल और फीमेल की बात करते हैं तो मेल का जो हाइट चाहिए होता है वो दोस्तों आपको एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, वहीं पर फीमेल की बात करते हैं तो मात्र एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, ठीक है। चेस्ट की बात करते हैं तो मेल के लिए आपका अस्सी से पचासी सेंटीमीटर चाहिए और फीमेल का नहीं, ठीक है। इसके बाद आपका स्प्रिंट की बात करते हैं तो सौ मीटर आपको सोलह सेकंड में दौड़ना होता है। इसके बाद फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल का सौ मीटर अठारह सेकंड में। इसके बाद इसके बाद आपका जो दौड़ होता है आपको एक पॉइंट सिक्स किलोमीटर यानी कि सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट में दौड़ना होता है। वहीं पर फीमेल की बात करते हैं तो आठ सौ मीटर मात्र दौड़ना होता है चार मिनट में। लॉन्ग जंप की बात करते हैं तो बारह फीट, वहीं पर फीमेल की बात करते हैं तो नौ फीट। हाई जंप की बात करते हैं तो मेल का चार फीट और फीमेल का तीन फीट, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा जो परेशानी आपको आने वाला है, ठीक है, मेरा अगर हम अपना अनुभव आपसे शेयर करें तो आपको यहाँ पर हाई जंप में आपको परेशानी देखने को मिलेगा आपका फिजिकल में, ठीक है। तो जो लोग भी फिजिकल कर रहे हैं हाई जंप पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, बाकी दौड़ वगैरह अगर आप इतना कवर कर पा रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर पा रहे हैं तो कीजिए, ठीक है, क्योंकि आपका फिजिकल होगा इसके बाद ही आप टायर टू के लिए क्वालिफाई होंगे, ठीक है। अगर आप फिजिकल में ही अनक्वालिफाई हो जाते हैं तो टायर टू आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। और टायर टू और टायर वन जैसा कि आपको मालूम है दोनों ही इंपॉर्टेंट है, तो टायर टू जिनका जैसा भी गया हो, ठीक है, उनको लगता है कि नंबर कम है लेकिन आपका सिलेक्शन टायर टू फिजिकल के लिए होगा, ठीक है, तो उसमें भी हड़बड़ाना नहीं है, ठीक है। अगर आपका टायर वन में नंबर कम आ रहा है तो कोई बात नहीं, टायर टू में कोशिश कीजिएगा अधिक से अधिक नंबर लाने का, ताकि मेरिट में आपका नाम ना छटे, ठीक है। तो आशा करते हैं ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक कर लीजिएगा S S C C P O से जुड़े हर पर अपडेट के लिए। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।